महत्वपूर्ण संवैधानिक पद एवं संस्थाएँ अथवा अभिकरण। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक Comptroller and Auditor General of India अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। उसका कार्यकाल पद ग्रहण करने की तिथि से छह वर्ष तक का होता है, पर यदि इसके पहले ही वो पैंसठ वर्ष की आयु को प्राप्त हो जाता है तो उसे अवकाश ग्रहण करना पड़ता है। उसे पहला कदाचार अथवा दूसरा कार्य करने में असमर्थता के आधार पर संसद के दोनों सदनों के समावेदन पर हटाया जा सकता है। वो सेवानिवृत्ति रिटायरमेंट के बाद भारत सरकार के अधीन कोई पद धारण नहीं कर सकता। वो सार्वजनिक धन का हिसाब किताब रखता है और उसका संरक्षण व परीक्षण भी करता है। वो इस तथ्य का परीक्षण करता है कि भारत सरकार तथा प्रत्येक राज्य व संघ राज्य क्षेत्र की संचित निधि से किए गए सभी व्यय विधि के अधीन ही हुए हैं अथवा नहीं। वो उसका पद इस नियम का अपवाद है कि संघ के सभी लोक सेवक राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। भारत का महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ़ इंडिया। अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार भारत में महान्यायवादी के पद का सृजन किया गया है। वो भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है। कार्यकाल पाँच वर्ष। अनुच्छेद अठासी के अनुसार वो न तो संसद सदस्य होता है, न ही मंत्रिमंडल का सदस्य, फिर भी वो किसी भी सदन या समिति को संबोधित कर सकता है, पर उसे मत देने का अधिकार नहीं होता। उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है, उसे राष्ट्रपति कभी भी पदच्युत कर सकता है। महान्यायवादी प्रथम विधि अधिकारी होता है। महान्यायवादी पद पर नियुक्ति हेतु सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान योग्यता होनी चाहिए। महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार प्राप्त है। पृष्ठ दो सौ उनतीस। उसके वेतन एवं भत्ते भारत की संचित निधि से दिए जाते हैं। संसद के दोनों सदन महान्यायवादी से कानूनी परामर्श प्राप्त करते हैं। अपने पद के आधार पर महान्यायवादी को संसद के सदस्यों के समान ही विशेषाधिकार प्राप्त है। अनुच्छेद 105 कोष्ठक में चार के तहत। महाधिवक्ता, एडवोकेट जनरल। संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य में एक महाधिवक्ता का पद सृजन किया गया है। महाधिवक्ता की नियुक्ति संबंधित राज्य का राज्यपाल करता है। वो सरकार तथा राज्यपाल व जरूरत पड़ने पर विधानमंडल को कानूनी परामर्श देता है। इसकी नियुक्ति पाँच वर्ष के लिए राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत होती है। सरकार के इस्तीफा देने पर इसे भी इस्तीफा देना पड़ता है। उसे विधानमंडल के किसी सदस्य को प्राप्त सभी विशेषाधिकार व भत्ते मिलते हैं। भारत की संचित निधि। अनुच्छेद दो सौ छियासठ कोष्ठक में एक के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा प्राप्त समस्त राजस्व व उसके द्वारा लिए गए हर प्रकार के उधार भारत की संचित निधि में ही जमा होते हैं। विधि सम्मत प्रक्रिया के तहत ही इस निधि से धन का व्यय किया जाता है, जिसका परीक्षण भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक करता है।
विनियोग विधेयक के द्वारा संसद भारत सरकार को इस निधि से धन खर्चने की अनुमति देती है। संचित निधि से भारत के राष्ट्रपति, सभापति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा के सभापति व उपसभापति, लोकसभा के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों, भारत के नियंत्रक व महालेखा परीक्षक व अन्य महत्वपूर्ण संवैधानिक पदों पर आसीन व्यक्तियों को वेतन व अन्य भत्ते दिए जाते हैं। भारत सरकार पर होने वाले किसी प्रकार के ऋण भार की पूर्ति भी संचित निधि से ही की जाती है। भारत सरकार पर किसी न्यायालय द्वारा दी गई डिक्री अथवा पंचाट तथा संसद पर भारत किसी प्रकार का व्यय इसी निधि से पूरित किया जाता है। भारत की आकस्मिक निधि। भारत के आकस्मिक निधि अधिनियम उन्नीस सौ पचास ईस्वी द्वारा ये निधि गठित की गई है। संविधान का अनुच्छेद दो सौ सड़सठ संसद और राज्य के विधानमंडलों को भारत कोष्ठक में केंद्र या राज्य की आकस्मिक निधि सर्जित, क्रिएट करने का अधिकार प्रदान करता है। कार्यपालिका को इस निधि से धन खर्चने का अधिकार प्राप्त है। विधानमंडल द्वारा यह तय किया जाता है कि इस निधि में कितनी धनराशि संचित होगी। विधानमंडल जब तक अनुपूरक, अतिरिक्त या अधिक अनुदान द्वारा किसी आवश्यक व्यय को अधिकृत नहीं करता, तब तक के लिए कार्यपालिका इस निधि के द्वारा धन खर्च कर काम चलाती है। निर्वाचन आयोग। संविधान के भाग पंद्रह के अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस में निर्वाचन आयोग का प्रस्ताव किया गया है। निर्वाचन आयोग का गठन एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्त द्वारा किया जाता है, जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छह वर्ष कोष्ठक में अथवा पैंसठ वर्ष की आयु में जो पहले हो, होता है। अन्य चुनाव आयुक्तों का कार्यकाल छह वर्ष अथवा बासठ वर्ष की आयु में जो पहले हो, होता है। अयोग्यता की स्थिति में मुख्य चुनाव आयुक्त को पद से हटाने की प्रक्रिया वही होती है जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती है। पूर्व में चुनाव आयोग एक सदस्यीय आयोग था, पर अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानबे ईस्वी से इसे तीन सदस्यीय आयोग बनाया गया है। मुख्य चुनाव आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्तों को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के ही समान वेतन एवं भत्ते मिलते हैं। वर्तमान में ये वेतन नब्बे हजार रुपये मासिक है। निर्वाचन आयोग के मुख्य कार्य, पहला, चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन करना, दूसरा, मतदाता सूचियों को तैयार करवाना, तीसरा, राजनीतिक दलों को मान्यता देना, चौथा, चुनाव की व्यवस्था करना, पांचवा, राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता तैयार करना, छठा, राजनीतिक दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह प्रदान करना, सातवां, उम्मीदवारों को खर्च करने की राशि निश्चित करना। निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद तथा विधानमंडलों का चुनाव करवाना निर्वाचन आयोग का मुख्य कार्य है। मुख्य चुनाव आयुक्त को महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा ही हटाया जा सकता है। मुख्य चुनाव आयुक्त का दर्जा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के ही समान है। मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्तों का वेतन भारत की संचित निधि से दिया जाता है। मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्तों की सेवा शर्तों में नियुक्ति के पश्चात अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। भारत का निर्वाचन आयोग।
मुख्य निर्वाचन आयुक्त वी एस संपत, निर्वाचन आयुक्त एच एस ब्रह्मा, निर्वाचन आयुक्त डॉक्टर नसीम जैदी। भारत की न्यायपालिका। यदि न्याय का दीपक अंधेरे में बुझ जाए तो वो अंधेरा कितना गहन होगा, इसकी कल्पना नहीं की जा सकती। कथन है लॉर्ड ब्राइस का। भारत में अमेरिका की तरह एकीकृत न्यायपालिका की व्यवस्था है, जिसके शीर्ष पर भारत का सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट है, जो नई दिल्ली में स्थित है। सर्वोच्च न्यायालय के गठन, अधिकार एवं शक्ति से संबंधित विधि निर्माण की शक्ति भारतीय संसद में निहित है। अनुच्छेद 124 में सर्वोच्च अथवा उच्चतम न्यायालय के गठन संबंधी प्रावधान उल्लेखित है। कनाडा में भी भारत की तरह ही एकीकृत न्यायपालिका की व्यवस्था है। पृष्ठ 230। उच्चतम न्यायालय के नीचे विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालय होते हैं, जिनके अधीन अन्य न्यायालय होते हैं, जिन्हें संविधान में अधीनस्थ न्यायालय की संज्ञा दी गई है। अनुच्छेद 124 कोष्ठक में एक की व्यवस्था के अनुसार मूल संविधान में एक मुख्य न्यायाधीश और सात अन्य न्यायाधीशों, यानी कुल आठ न्यायाधीशों की व्यवस्था थी। संविधान के इस उपबंध के अनुसार संसद आवश्यकता पड़ने पर कानून द्वारा उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या को बढ़ा सकती है। कालक्रम में उच्चतम न्यायालय में काम के बढ़ते दबाव को दृष्टिगत रख न्यायाधीशों की संख्या बढ़ती गई। 2008 ईस्वी में उच्चतम न्यायालय में मुख्य एक न्यायाधीश के अलावा अन्य न्यायाधीशों की संख्या 25 से बढ़ाकर 30 कर दी गई। वर्तमान में उच्चतम न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश और 30 अन्य न्यायाधीश यानी कुल 31 न्यायाधीश हैं। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। इन न्यायाधीशों की न्यूनतम आयु सीमा अनिर्धारित है, पर अधिकतम पैंसठ वर्ष की आयु तक वे अपने पद पर बने रह सकते हैं। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को एक लाख रुपए प्रति माह और अन्य न्यायाधीशों को नब्बे हज़ार रुपए प्रति माह वेतन मिलता है। उन्हें मुफ़्त आवास, यात्रा भत्ता व अन्य सुविधाओं सहित पेंशन भी प्राप्त होती है, कोष्ठक में संचित निधि से। योग्यताएँ, एबिलिटीज। पहला, वो भारत का नागरिक हो। दूसरा, किसी उच्च न्यायालय में या दो या दो से अधिक न्यायालयों में पाँच वर्षों तक न्यायाधीश के पद पर कार्य कर चुका हो। तीसरा, कोष्ठक में अथवा किसी उच्च न्यायालय में दस वर्षों तक लगातार अधिवक्ता रह चुका हो। चौथा, राष्ट्रपति की दृष्टि में कानून का महान ज्ञाता, विधिवेत्ता हो। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश राष्ट्रपति के समक्ष शपथ ग्रहण लेते हैं। उन्हें गोपनीयता की शपथ भी दिलाई जाती है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करने के बाद भारत के किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकते। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति लेकर दिल्ली के अलावा अन्य किसी स्थान पर भी सर्वोच्च न्यायालय की बैठक बुला सकता है। हैदराबाद और श्रीनगर में ऐसी बैठकें हो चुकी हैं। कदाचार साबित होने पर या कार्य करने में असमर्थ सिद्ध होने पर संसद के किसी भी सदन में बहुमत द्वारा पारित समावेदन के आधार पर उच्चतम न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश को राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। उच्चतम न्यायालय का क्षेत्राधिकार। पहला, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार।
उच्चतम न्यायालय को निम्नलिखित प्रारंभिक क्षेत्राधिकार प्राप्त हैं। तथ्य या विधि के प्रश्न को लेकर केंद्र तथा एक या एक से अधिक राज्यों के बीच उत्पन्न हुए विवादों की सुनवाई करता है। केंद्र अथवा भारत संघ तथा कोई एक राज्य अथवा अनेक राज्यों और एक या एक से अधिक राज्यों के मध्य हुए विवादों पर फैसला देता है। वैधानिक अधिकारों के प्रश्न को लेकर दो या दो से अधिक राज्यों के बीच उत्पन्न हुए विवादों की सुनवाई करता है। दूसरा, अपीलीय क्षेत्राधिकार। इसके अंतर्गत निम्न क्षेत्र आते हैं। पहला, संवैधानिक मामले। दूसरा, दीवानी मामले। तीसरा, फौजदारी मामले। और चौथा, विशेष मामलों में। नंबर तीन, परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय से कोष्ठक में अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति चाहें तो सार्वजनिक महत्व के विवादों पर सलाह मांग सकते हैं। उन परामर्शों को मानना अथवा न मानना राष्ट्रपति की इच्छा व विवेक पर निर्भर है। चौथा, पुनर्विचार संबंधी क्षेत्राधिकार। अनुच्छेद एक के तहत सर्वोच्च न्यायालय को अपने ही आदेश पर पुनर्विचार करने व उसमें संशोधन करने का अधिकार प्राप्त है। पांचवा, अभिलेख न्यायालय। अनुच्छेद एक सौ उनतीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय का दर्जा प्राप्त है, यानी इसके निर्णय स्वयं प्रामाणिक माने जाएँगे और अन्य सभी न्यायिक स्थानों पर साक्षी के रूप में स्वीकार किए जाएँगे। छठा, मौलिक अधिकारों का रक्षक saviour of the fundamental rights. संविधान का अनुच्छेद 32 उच्चतम न्यायालय को भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों के रक्षक का दर्जा देता है। इस हेतु उच्चतम न्यायालय को बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार पृच्छालेख और उत्प्रेषण लेख जारी करने का विशेषाधिकार प्राप्त है। सातवां, न्यायिक पुनरावलोकन संबंधी अधिकार। उच्चतम न्यायालय को संविधान की रक्षा का दायित्व दिया गया है। यदि संसद या राज्यों के विधानमंडलों द्वारा संविधान का अतिक्रमण करते हुए कोई ऐसा कानून बनाया जाता है जो संविधान की मूल आत्मा पर कुठाराघात करता है तो उच्चतम न्यायालय इस दिशा में त्वरित हस्तक्षेप कर सकती है। इस दृष्टि से भारत की न्यायपालिका सत्ता का एक स्वतंत्र स्तंभ है। उच्च न्यायालय, हाई कोर्ट। अनुच्छेद 214 के तहत प्रत्येक राज्य के न्यायपालिका के शीर्ष पर एक उच्च न्यायालय, हाई कोर्ट की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद 231 के अनुसार संसद चाहे तो विधि द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों और किसी संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक ही उच्च न्यायालय स्थापित कर सकती है। देश में इस समय 24 उच्च न्यायालय हैं। केंद्र शासित प्रदेशों में केवल दिल्ली में उच्च न्यायालय है। देश में गुवाहाटी उच्च न्यायालय एकमात्र उच्च न्यायालय है जिसके अधीन सात राज्य आते हैं। देश में गुवाहाटी उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे कम तीन, जबकि इलाहाबाद उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे अधिक अट्ठावन है। देश में तीन नए उच्च न्यायालयों का गठन 2013 ईस्वी में हुआ है, जो कि मणिपुर, मेघालय तथा त्रिपुरा में गठित हुए हैं।
उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों हेतु योग्यताएँ, पहला, वो भारत का नागरिक हो। दूसरा, कम से कम दस वर्षों तक किसी न्यायालय में न्यायिक पद धारण कर चुका हो, अथवा किसी उच्च न्यायालय में या एक से अधिक उच्च न्यायालयों में लगातार दस वर्षों तक अधिवक्ता के रूप में कार्य कर चुका हो। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को संबंधित राज्य के राज्यपाल पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति संबंधित राज्यों के राज्यपाल के परामर्श से करते हैं। राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश का स्थानांतरण किसी अन्य उच्च न्यायालय में कर सकते हैं। पृष्ठ दो सौ इकतीस। राष्ट्रपति चाहें तो उच्च न्यायालय के किसी अवकाश प्राप्त न्यायाधीश से किसी भी उच्च न्यायालय में कार्य करने का अनुरोध कर सकते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के कार्यकाल की अधिकतम उम्र सीमा पैंसठ वर्ष है। पूर्व में ये बासठ वर्ष था। उच्च न्यायालय का कोई न्यायाधीश अपने कार्यकाल से पूर्व राष्ट्रपति को संबोधित कर अपने पद से त्यागपत्र दे सकता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को अपदस्थ करने की वही प्रक्रिया है जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की है। उच्च न्यायालय का अवकाश प्राप्त न्यायाधीश उस अदालत में वकालत नहीं कर सकता जिसमें उसने बतौर न्यायाधीश कार्य किया है, पर वो किसी अन्य उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय में वकालत कर सकता है। राष्ट्रपति किसी भी उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ा सकते हैं, अतिरिक्त न्यायाधीशों की भी नियुक्ति कर सकते हैं। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन नब्बे हज़ार रुपये मासिक और अन्य न्यायाधीशों का वेतन अस्सी हज़ार रुपये मासिक है। विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालय, अधिकारिता व स्थान, नाम कोलकाता, स्थापना वर्ष अठारह सौ बासठ ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्र अधिकारिता, पश्चिम बंगाल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अवस्थिति कोलकाता, खंडपीठ, पोर्ट ब्लेयर में चलपीठ। मुंबई, स्थापना वर्ष अठारह सौ बासठ ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता, महाराष्ट्र, गोवा, दादर और नागर हवेली, दमन एवं दीव। अवस्थिति मुंबई, खंडपीठ, नागपुर, पणजी, औरंगाबाद में। नाम चेन्नई, स्थापना वर्ष अठारह सौ बासठ ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता, तमिलनाडु, पुदुचेरी, अवस्थिति चेन्नई, खंडपीठ, मदुरई। इलाहाबाद, स्थापना वर्ष अठारह सौ छियासठ ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता, उत्तर प्रदेश, अवस्थिति इलाहाबाद, खंडपीठ, लखनऊ। कर्नाटक, स्थापना वर्ष अठारह सौ चौरासी ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता, कर्नाटक, अवस्थिति बेंगलुरु, खंडपीठ, स्थान रिक्त है। पटना, स्थापना वर्ष 1916 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता, बिहार, अवस्थिति पटना, खंडपीठ, स्थान रिक्त है। जम्मू कश्मीर, स्थापना वर्ष 1928 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता, जम्मू कश्मीर, अवस्थिति श्रीनगर, खंडपीठ, जम्मू।
ओडिशा, स्थापना वर्ष 1948 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता ओडिशा, अवस्थिति कटक, खंडपीठ स्थान रिक्त है। गुवाहाटी, स्थापना वर्ष 1948 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता असम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड एवं मिजोरम, अवस्थिति गुवाहाटी, खंडपीठ कोहिमा, इम्फाल, अगरतला, शिलोंग, ईटानगर, आइजॉल। राजस्थान, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता राजस्थान, अवस्थिति जोधपुर, खंडपीठ जयपुर। आंध्र प्रदेश, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, अवस्थिति हैदराबाद, खंडपीठ स्थान रिक्त है। मध्य प्रदेश, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता मध्य प्रदेश, अवस्थिति जबलपुर, खंडपीठ ग्वालियर, इंदौर। केरल, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता केरल, लक्षद्वीप, अवस्थिति एर्नाकुलम, खंडपीठ स्थान रिक्त है। गुजरात, स्थापना वर्ष 1960 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता गुजरात, अवस्थिति अहमदाबाद, खंडपीठ स्थान रिक्त है। दिल्ली, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता दिल्ली, अवस्थिति दिल्ली, खंडपीठ स्थान रिक्त है। नाम हिमाचल प्रदेश, स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता हिमाचल प्रदेश, अवस्थिति शिमला, खंडपीठ स्थान रिक्त है। पंजाब व हरियाणा, स्थापना वर्ष 1975 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, अवस्थिति चंडीगढ़, खंडपीठ स्थान रिक्त है। सिक्किम, स्थापना वर्ष 1975 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता सिक्किम, अवस्थिति गैंगटॉक, खंडपीठ स्थान रिक्त है। छत्तीसगढ़, स्थापना वर्ष 2000 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता छत्तीसगढ़, अवस्थिति बिलासपुर, खंडपीठ स्थान रिक्त है। उत्तराखंड, स्थापना वर्ष 2000 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता उत्तराखंड, अवस्थिति नैनीताल, खंडपीठ स्थान रिक्त है। झारखंड, स्थापना वर्ष 2000 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता झारखंड, अवस्थिति रांची, खंडपीठ स्थान रिक्त है। मणिपुर, स्थापना वर्ष 2013 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता मणिपुर, अवस्थिति इम्फाल, खंडपीठ स्थान रिक्त है। मेघालय, स्थापना वर्ष 2013 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता मेघालय, अवस्थिति शिलोंग, खंडपीठ स्थान रिक्त है। त्रिपुरा, स्थापना वर्ष 2013 ईस्वी, राज्य अथवा क्षेत्रीय अधिकारिता त्रिपुरा, अवस्थिति अगरतला, खंडपीठ स्थान रिक्त है। क्षेत्राधिकार उच्च न्यायालय का पहला प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, मौलिक अधिकारों की रक्षा अनुच्छेद 226 के तहत, न्यायालय की अवमानना नौकाधिकरण, वसीयत, तलाक, विवाह, राजस्व मामले, कंपनी कानून आदि। दूसरा, अपीलीय अधिकार क्षेत्र। दीवानी और फौजदारी मामलों के अतिरिक्त संरक्षकता, दिवालियापन, उत्तराधिकार संबंधी मामले, भूमि संबंधी विवाद, पेटेंट और डिज़ाइन संबंधी विवाद, राजस्व संबंधी विवाद आदि मामलों में उच्च न्यायालय अपील की सुनवाई करता है। प्रशासकीय अधिकार, अधीनस्थ न्यायालय में नियुक्ति, पदावनति, पदोन्नति तथा अवकाश संबंधी नियम बनाने का अधिकार, मुकदमों के हस्तांतरण का अधिकार, विधि से संबंधित महत्वपूर्ण मामलों को उच्च न्यायालय चाहे तो किसी अधीनस्थ न्यायालय से अपने यहाँ हस्तांतरित कर उस पर सुनवाई कर फैसला देता है। यह उच्च न्यायालय का विशेषाधिकार है। उच्च न्यायालय को भी उच्चतम न्यायालय की तरह अभिलेख न्यायालय का दर्जा प्राप्त है। उच्च न्यायालय राज्य में अपील का सर्वोच्च न्यायालय नहीं होता। राज्य सूची से संबंधित विषयों में भी उच्च न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय में अपील की जा सकती है। उच्च न्यायालय अधीनस्थ न्यायालय के किसी भी विचाराधीन मुकदमे को अपने अधीन लेकर सुनवाई कर सकता है। उच्च न्यायालय नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा हेतु विभिन्न लेख जारी करता है। सर्वप्रथम केरल उच्च न्यायालय ने उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में बंद को असंवैधानिक घोषित किया था। संघ क्षेत्रों का प्रशासन। संघ क्षेत्र अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, कार्यपालिका, उपराज्यपाल, व्यवस्थापिका स्थान रिक्त है। न्यायपालिका कोष्ठक में उच्च न्यायालय, कोलकाता कोष्ठक में पोर्ट ब्लेयर में सर्किट न्यायपीठ। संघ क्षेत्र चंडीगढ़, कार्यपालिका प्रशासक, व्यवस्थापिका स्थान रिक्त है। न्यायपालिका कोष्ठक में उच्च न्यायालय, पंजाब और हरियाणा चंडीगढ़। संघ क्षेत्र दादर और नगर हवेली, कार्यपालिका प्रशासक, व्यवस्थापिका स्थान रिक्त है। न्यायपालिका कोष्ठक में उच्च न्यायालय, बंबई कोष्ठक में मुंबई। दमन और दीव, कार्यपालिका प्रशासक, व्यवस्थापिका स्थान रिक्त है। न्यायपालिका कोष्ठक में उच्च न्यायालय, बंबई अथवा मुंबई। संघ क्षेत्र दिल्ली, कार्यपालिका उपराज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद, व्यवस्थापिका विधानसभा, न्यायपालिका कोष्ठक में उच्च न्यायालय, नई दिल्ली। संघ क्षेत्र लक्षद्वीप, कार्यपालिका प्रशासक, व्यवस्थापिका स्थान रिक्त है। न्यायपालिका कोष्ठक में उच्च न्यायालय, केरल, एर्नाकुलम। संघ क्षेत्र पुदुचेरी, कार्यपालिका राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद, व्यवस्थापिका विधानसभा, न्यायपालिका कोष्ठक में उच्च न्यायालय, मद्रास कोष्ठक में चेन्नई। नोट, संविधान उनहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानबे के द्वारा दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र को दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र कहा जाएगा। राज्य प्रशासन। अनुच्छेद एक के अनुसार भारत देश राज्यों का संघ यूनियन ऑफ़ स्टेट्स है। संघीय शासन व्यवस्था वाले भारत में दो प्रकार के प्रशासनिक संरचना की व्यवस्था की गई है। केंद्र स्तर पर केंद्रीय प्रशासन और राज्य स्तर पर राज्य प्रशासन। पृष्ठ 232।
संविधान के भाग छह का राज्य प्रशासन का प्रावधान जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होता। केंद्र में जहाँ राष्ट्रपति कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख होता है, वहीं राज्य में राज्यपाल कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख होता है। विशेष परिस्थितियों में केंद्र दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही राज्यपाल को नियुक्त करता है। आमतौर पर एक राज्य के लिए एक राज्यपाल की व्यवस्था होती है। राज्यपाल मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद को संयुक्त रूप से मिलाकर राज्य की कार्यपालिका की संरचना तैयार होती है। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा केंद्र के परामर्श से की जाती है। राज्य की कार्यपालिका का प्रधान राज्यपाल जहाँ राज्य का प्रमुख होता है, वहीं वो केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में केंद्र तथा राज्य के मध्य एक कड़ी की भूमिका निभाता है। राज्य की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा पाँच वर्ष की अवधि के लिए की जाती है, पर व्यवहारिक रूप से वो केंद्र सरकार के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बना रहता है। केंद्र की इच्छानुरूप राष्ट्रपति किसी भी राज्यपाल का किसी अन्य राज्य में स्थानांतरण कर दे सकते हैं या किसी अन्य राज्य का भी उसे संयुक्त रूप से राज्यपाल बना दे सकते हैं। राज्यपाल पद हेतु योग्यताएँ। पहला, वो भारत का नागरिक हो। दूसरा, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। तीसरा, पद पर नियुक्ति के समय किसी लाभ के पद पर न हो। चौथा, उसमें राज्य विधानसभा का सदस्य चुने जाने की योग्यता हो। राज्यपाल का वेतन एक लाख दस हज़ार रुपए मासिक है। यदि किसी एक राज्य के राज्यपाल को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उसे अन्य राज्यों के राज्यपालों का भी वेतन उसी अनुपात में दिया जाता है, या फिर जैसा राष्ट्रपति इस संबंध में निर्धारित करते हैं वैसा ही होता है। वेतन के अलावा राज्यपाल को मुफ़्त सरकारी आवास, अन्यान्य प्रकार के भत्ते व विशिष्ट सुविधाओं के अतिरिक्त पेंशन भी भारत के संचित निधि से दिया जाता है। कोई भी व्यक्ति एक से अधिक बार भी राज्यपाल पद पर चुना जा सकता है। राज्यपाल पद ग्रहण करने के पूर्व उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अथवा वरिष्ठतम न्यायाधीश के सम्मुख अपने पद की व गोपनीयता की शपथ लेते हैं। अनुच्छेद एक के तहत राज्यपाल को विशेष परिस्थितियों में अपने विवेक का उपयोग कर निर्णय लेने का अधिकार प्राप्त है। जब विधानसभा चुनाव में किसी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता तो वो अपने विवेकानुसार किसी भी व्यक्ति को बतौर मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकता है, जिसे बहुमत साबित करने के लिए वो अपनी इच्छानुसार कुछ समय की मोहलत प्रदान करता है। राज्य में असंवैधानिक स्थिति या वित्तीय अराजकता उत्पन्न होने पर राज्यपाल की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाती है। उसकी रिपोर्ट पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है। राज्यपाल की उन्मुक्तियाँ व विशेषाधिकार। उसे उसके कार्यकाल के दौरान किसी न्यायालय द्वारा गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता, उस पर किसी भी न्यायालय द्वारा आपराधिक कार्यवाही नहीं की जा सकती।
उसके पद ग्रहण करने से पूर्व या पश्चात उसके द्वारा किए किसी प्रकार के कृत्य के संबंध में उस पर किसी प्रकार की सिविल कार्रवाई करने से पूर्व संबंधित न्यायालय द्वारा उसे दो महीने पूर्व सूचना देना अनिवार्य है। वो अपने पद की शक्तियों के प्रयोग करने तथा अपने कर्तव्यों के किसी भी प्रकार से पालन करने के संबंध में किसी भी न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं है। कार्यपालिका संबंधी अधिकार व कार्य। राज्य के कार्यपालिका संबंधी समस्त प्रशासनिक कार्य राज्यपाल के नाम व हस्ताक्षर से संपन्न होते हैं। वो मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, मुख्यमंत्री की सलाह से मंत्री परिषद के अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, उन्हें पद व गोपनीयता की शपथ दिलाता है। वो महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों जैसे राज्य के उच्च अधिकारियों की नियुक्ति करता है। वो राज्य के उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति को अपनी सलाह देता है। वो राज्य के विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति, चांसलर होता है। उपकुलपतियों की नियुक्ति का कार्य भी उसी के अधीन होता है। राज्यपाल का ये संवैधानिक अधिकार होता है कि वो राज्य के प्रशासनिक कार्यों व निर्णयों के संबंध में मुख्यमंत्रियों से सूचनाओं की प्राप्ति करे। राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता की स्थिति में वो राष्ट्रपति से राष्ट्रपति शासन की सिफारिश करता है। राष्ट्रपति शासन की अवधि में केंद्र सरकार के अभिकर्ता एजेंट के रूप में राज्य का प्रशासन चलाने का दायित्व उसी पर आ जाता है। तब वो व्यवहारतः राज्य का वास्तविक प्रमुख हो जाता है। राज्यपाल की विधायी शक्तियाँ अथवा व्यवस्थापिका संबंधी अधिकार। अनुच्छेद एक के अनुसार राज्यपाल विधानमंडल का एक अंग है। वो विधानमंडल के सत्र का आह्वान करता है, सत्रावसान करता है और उसका विघटन करता है। वो सामान्य निर्वाचन के बाद विधानमंडल की प्रथम बैठक तथा प्रतिवर्ष सत्रारंभ के प्रथम बैठक को संबोधित करता है। वो विधानसभा के अधिवेशन अथवा दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को भी संबोधित करता है। उसे विधायी शक्ति द्वारा अध्यादेश जारी करने का अधिकार है। वो विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक को स्वीकृति प्रदान करता है। कोई विधेयक उसके हस्ताक्षर के बाद ही अधिनियम बन सकता है। राज्यपाल को यदि ऐसा लगे कि आंग्ल भारतीय समुदाय को विधानसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व हासिल नहीं है तो उस समुदाय के एक व्यक्ति को वो विधानसभा का सदस्य मनोनीत कर सकता है। राज्यपाल को विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या के एक बटा छह भाग सदस्यों को नियुक्त करने का अधिकार है। इस हेतु वो समाज के ऐसे लोगों को नामजद करता है जिन्होंने कला, समाज सेवा, साहित्य, विज्ञान, सहकारी आंदोलन आदि क्षेत्रों में विशिष्ट योग्यताएँ हासिल की हों। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल को राज्य विधानसभा में दो महिलाओं को नामजद करने का विशेष अधिकार प्राप्त है, ताकि सदन में महिलाओं को उचित प्रतिनिधित्व मिल सके। ऐसी संवैधानिक व्यवस्था है। पृष्ठ 233 राज्यपाल कुछ विशेष प्रकार के विधेयकों को राष्ट्रपति के ध्यानाकर्षण व परामर्श हेतु उसके पास संप्रेषित करता है। विधानमंडल का सत्र जब स्थगित हो, तब राज्यपाल को यदि विशेष परिस्थितियों में किसी अध्यादेश, ऑर्डिनेंस को जारी करने की आवश्यकता महसूस हो तो वो ऐसा कर सकता है। उसके द्वारा जारी अध्यादेश को वही वैधानिक स्वीकृति प्राप्त होती है जो विधानमंडल द्वारा पारित किसी अन्य अधिनियम की होती है। पर ऐसे अध्यादेश को छह सप्ताह के अंदर विधानमंडल से स्वीकृत करा लेना ज़रूरी होता है। ऐसा न होने की स्थिति में राज्यपाल द्वारा जारी उक्त अध्यादेश की वैधता समाप्त मानी जाती है। राज्यपाल निर्वाचन आयोग से सलाह मांगे जाने पर किसी सदन के किसी सदस्य की योग्यता अथवा अयोग्यता के संबंध में अपना मत प्रदान करता है। राज्यपाल के वित्तीय अधिकार। राज्यपाल को प्राप्त कुछ महत्वपूर्ण वित्तीय अधिकार इस प्रकार है। राज्यपाल की अनुमति प्राप्त कर ही विधानसभा में कोई धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है। वो विधानसभा में प्रतिवर्ष राज्य का बजट पेश करता है। उसकी सिफारिश पर ही विधानसभा में पूरक बजट पेश होता है। संचित निधि पर राज्यपाल का अधिकार होता है। बिना उसकी अनुमति के इस निधि में कुछ भी खर्च नहीं किया जा सकता। वित्तीय मामलों में किसी प्रकार का संशोधन लाने हेतु राज्यपाल की अनुमति आवश्यक है। बिना राज्यपाल की पूर्व अनुमति के अनुदान संबंधित किसी मांग को विधानमंडल में नहीं रखा जा सकता। वो धन विधेयक को छोड़कर अन्य किसी भी विधेयक को पुनः विचार हेतु राज्य विधानमंडल को लौटा सकता है, किंतु जब वो विधेयक पुनः राज्य विधानमंडल द्वारा पारित कर दिया जाता है तो वो उस पर अपनी सहमति, इच्छा या अनिच्छा से देने के लिए बाध्य होता है, विधि अनुसार। राज्यपाल के न्यायिक अधिकार। राज्यपाल के न्याय संबंधी अधिकार इस प्रकार है। राज्य की कार्यपालिका शक्ति के अधीन अपराध करने वाले किसी व्यक्ति के दंड को राज्यपाल क्षमा कर सकता है, उसका प्रतिलंबन, विराम या परिहार कर सकता है, उसे दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की शक्ति प्राप्त है। राज्यपाल को मृत्युदंड की सजा माफ़ करने या कम करने का अधिकार नहीं है। विविध अधिकार। वो राज्य लोक सेवा आयोग का वार्षिक प्रतिवेदन प्राप्त करता है, वो राज्य के आय व्यय के संबंध में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का प्रतिवेदन प्राप्त करता है। उपराज्यपाल व प्रशासक। दिल्ली, पुदुचेरी तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के लिए उपराज्यपाल की व्यवस्था की गई है। दादर एवं नागर हवेली, लक्षद्वीप, दमन व दीव के लिए प्रशासक की व्यवस्था होती है, जबकि पंजाब का राज्यपाल चंडीगढ़ के प्रशासक का भी दायित्व निभाता है। मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर। संविधान के अनुच्छेद एक कोष्ठक में एक के अनुसार किसी राज्य में मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। मुख्यमंत्री राज्य की कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है, उसी की सलाह पर राज्यपाल मंत्री परिषद की नियुक्ति करता है, किसी मंत्री को पदच्युत करता है अथवा विधान को भंग करता है। राज्यपाल साधारणतः उस व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त करता है जो विधानसभा में बहुमत दल अथवा गठबंधन का नेता होता है। अपवाद, दिल्ली राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। दिल्ली का मुख्यमंत्री राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। विधानसभा में किसी दल अथवा गठबंधन को बहुमत साबित नहीं होने की स्थिति में राज्यपाल अपने विवेक से किसी भी व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकता है। वैसी स्थिति में ये राज्यपाल को देखना होता है कि वो व्यक्ति सरकार बना पाने में और एक निश्चित अवधि के अंदर अपना बहुमत सिद्ध कर पाने में समर्थ है या नहीं।
मुख्यमंत्री सरकार और सत्तारूढ़ दल का प्रधान और मुख्य प्रवक्ता होता है, वहीं मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है। कोई भी व्यक्ति जो 25 वर्ष की आयु का हो, भारत का नागरिक हो, किसी लाभ के पद पर नियुक्त न हो, राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री के पद पर नियुक्त किया जा सकता है। राज्यपाल को मिलने वाली समस्त शक्तियों का वास्तविक उपभोगकर्ता मुख्यमंत्री ही होता है। मुख्यमंत्री राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के मध्य एक कड़ी का कार्य करता है। वो मंत्रिपरिषद के निर्णयों को राज्यपाल तक पहुंचाता है। मुख्यमंत्री राज्य की कार्यपालिका शक्ति का धुरी होता है। वो किसी भी मंत्री के विभाग में कभी भी फेरबदल कर सकता है। जो मंत्री उसकी नीतियों से सहमत न हो, उसे मंत्री परिषद के बाहर जाना होता है। राज्य की समस्त नीतियों का संचालक वस्तुतः मुख्यमंत्री ही होता है। राज्य विधानमंडल। संविधान के अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के अनुसार प्रत्येक राज्य में एक विधानमंडल के गठन का प्रावधान है। कुछ राज्यों का विधानमंडल दो सदनीय और कुछ में एक सदनीय है। संविधान के प्रावधान के अनुसार यदि किसी राज्य की विधानसभा पूर्ण बहुमत अथवा उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे तो उस राज्य में संसद विधान परिषद गठित कर सकती है अथवा हटा दे सकती है। वर्तमान समय में विधान परिषदों वाले राज्य इस प्रकार हैं: बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक और जम्मू कश्मीर। शेष राज्यों में विधानमंडल का एक ही सदन है।